लगातार गिरावट के बाद निचले स्तरों पर खरीदारी के कारण सीबोर्ड सोयाबीन में मामूली सुधार देखने को मिल रहा है। इधर कच्चे तेल की मजबूती से सोया तेल वायदा को भी सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। इधर हाजिर बाजार में भी वैवाहिक सीजन को ध्यान में रखते हुए छुटपुट खरीदारी सोया तेल में आना शुरू हो गई है, जिससे भाव में हल्की तेजी देखने को मिल रही है। ब्राजील की सोयाबीन की कटाई बढ़ने और भरपूर सप्लाई के सामने कमजोर डिमांड को देख सोयाबीन में फिलहाल तेजी नजर नहीं आ रही है। अर्जेंटीना में अधिक सोयाबीन उत्पादन से ब्राजील में फसल को नुकसान की भरपाई होने की संभावना है, इसलिए फंड खरीदने की जल्दी में नहीं है। अमेरिकी में नवंबर में सोयाबीन की पेराई उम्मीद से थोड़ा अधिक 6 मिलियन टन तक पहुंच गई है। अमेरिका में सोया तेल का स्टॉक उम्मीद से कम है, लेकिन अक्टूबर की तुलना में सात फीसदी ज्यादा है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि फिलहाल सोयाबीन में हल्की मजबूती देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.